नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का मैं स्वागत करता हूं दोस्तों हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आकाश आनंद के तेवर की वजह से, उनकी सक्रियता की वजह से उनकी भूमिका को और बढ़ा दिया गया है। उनकी भूमिका में इस समय इजाफा कर दिया गया है। दोस्तों, आपको बताऊं तो आकाश आनंद इस समय दिल्ली में है और मायावती जी भी दिल्ली में हैं। लेकिन इस बीच आकाश आनंद के दौरे को लेकर एक खाका भी तैयार कर दिया गया है। खास तौर से हरियाणा में वो कहां-कहां जाएंगे, इसको लेकर एक शेड्यूल भी जारी हो चुका है। वो शेड्यूल कैसा है आखिर में दोस्तों हम आपको बता देंगे, क्योंकि कई सारे दर्शक ऐसे हैं जो आकाश आनंद से जाहिर तौर पर मिलना चाहेंगे। तो वो शेड्यूल बहुत मायने रखता है कि हरियाणा में आकाश आनंद कहां-कहां पर सभा करेंगे। लेकिन दोस्तों, इस बीच एक बहुत बड़ी खबर सामने आई है। पहले इस हेडलाइन पर गौर फरमाइए। हरियाणा, महाराष्ट्र और झारखंड फुल एक्शन में आकाश आनंद, मायावती से भी, मायावती जी से भी मिली है हरी झंडी। तो देखिए, हरियाणा में जो विधानसभा का चुनाव है वो अक्टूबर में होने जा रहा है। उसके बाद महाराष्ट्र में चुनाव है, झारखंड में विधानसभा का चुनाव है और इस समय सक्रियता देखी जा रही है आकाश आनंद की। आकाश आनंद को बहुत ज़्यादा सक्रिय कर दिया गया है। दोस्तों, मायावती जी और आकाश आनंद ने बैठक भी की है दिल्ली में, कहा जा रहा है, और इसको लेकर दिल्ली स्थित कार्यालय की ओर से विधानसभा चुनावों को लेकर एक फुल फ्लेज प्लान भी तैयार कर लिया गया है। दोस्तों, तीन महत्वपूर्ण बिंदु इस समय बहुत ज़्यादा चर्चा में हैं। दोस्तों, इस समय आकाश आनंद काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं और उनको लेकर एक खास प्लान बसपा सुप्रीमो की तरफ से तैयार किया गया है। देखिए, पहली बड़ी बात क्या है, सक्रियता उनकी जिस तरीके से है, सक्रियता बढ़ाने पर भूमिका भी उनकी बढ़ने वाली है। भूमिका बढ़ने वाली मतलब क्या, देखिए, पहले वो कुछ नहीं थे, अब वो नेशनल कोऑर्डिनेटर, स्टार प्रचारक और मायावती जी के उत्तराधिकारी हैं। लेकिन अब जिस तरीके से उनको हरियाणा की जिम्मेदारी दी गई है, उनके तेवर को देखते हुए तमाम जो नेता कार्यकर्ता हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि आकाश आनंद को हमारे यहाँ लेकर आइए। अब उनका दौरा हरियाणा के बाद महाराष्ट्र और झारखंड में होगा। उसके बाद उत्तर प्रदेश में उपचुनाव। देखिए, उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव है उसकी तारीखों का ऐलान अभी नहीं हुआ है। तो अक्टूबर और नवंबर में हरियाणा और महाराष्ट्र में विधानसभा का चुनाव है। उससे पहले अगर उससे पहले अगर उत्तर प्रदेश में उपचुनाव होता है तो वहाँ पर भी आकाश आनंद जाएंगे। तो सभी राज्यों के दौरे पर आकाश आनंद जाएंगे दोस्तों, क्योंकि उनकी जो भूमिका है इस समय बढ़ा दी गई है। उनकी सक्रियता को देखते हुए, उनके तेवर को देखते हुए उनकी भूमिका बढ़ाने पर विचार हो रहा है। भूमिका का मतलब यही है कि जहाँ जहाँ चुनाव होंगे वहाँ पर वो ज़रूर जाएंगे, क्योंकि उनके तेवर जो दोस्तों हैं वोटर को लुभाने के लिए बहुत ज़्यादा जो युवा हैं खासतौर से वो उनको पसंद कर रहे हैं, इसलिए आकाश आनंद सभी राज्यों के दौरे पर रहेंगे। दोस्तों दूसरी बड़ी बात मैं आपको बताना चाहता हूं, दोस्तों आकाश आनंद को एक ब्रांड के रूप में प्रमोट किए जाने की भी योजना चल रही है। जैसे राहुल गांधी जी को प्रमोट किया गया, संगठन के स्तर पर नहीं, याद करिए भारत जोड़ो यात्रा, भारत न्याय यात्रा जो हुई थी वो कोई कांग्रेस को मजबूत करने के लिए नहीं हुई थी, बल्कि वो व्यक्तिगत रूप से राहुल गांधी जी की यात्रा थी। राहुल गांधी के इमेज को और उसमें डेवलप किया गया। ठीक ऐसे ही जब दौरा करेंगे, जब आकाश आनंद तमाम राज्यों के दौरे पर रहेंगे तो ये उनकी इमेज बिल्डिंग का काम करेगा। और साथ ही साथ बीएसपी में जो युवाओं की भागीदारी है उसमें भी मदद मिलेगी। दोस्तों आपको बता दूं कि बीएसपी जिसे लोग काफ़ी कमज़ोर मानने लगे थे, वो बीएसपी जो लग रहा था कि अब कुछ भी नहीं करेगी, अचानक बसपा इतना ज़्यादा एक्टिव हो जाएगी ये किसी को अंदाज़ा नहीं था। अचानक एक्टिव हुई बसपा सुप्रीमो ने हरियाणा में गठबंधन करके सबको चौंका दिया और आकाश आनंद को वहां पर फुल टाइम लगा दिया। उसके बाद वो महाराष्ट्र, झारखंड, दोस्तों हरियाणा में जिस तरीके का जातीय समीकरण है उसको देखते हुए ही मायावती जी ने गठबंधन किया है। दलित और जाट कॉम्बिनेशन यहाँ पर है। मायावती जी दलितों की नेता हैं और इनेलो जो पार्टी है वो जाट जाट को लेकर चलती चलती है और 45% जाट दलित हरियाणा में हैं, तो इन्हीं को साधा जा रहा है। सैंतीस सीटों पर बीएसपी अपने उम्मीदवार उतारेगी, तिरपन सीटों पर इनेलो अपने प्रत्याशी उतारेगी। महज छियालीस विधायक चाहिए बहुमत के लिए दोस्तों। तो ऐसे में इनेलो हो या बसपा हो, दोनों तरफ से यही कहा जा रहा है, इस बार इनेलो बसपा गठबंधन की हरियाणा में सरकार बनेगी। दोस्तों आकाश आनंद हरियाणा में कहां कहां कार्यकर्ता सम्मेलन करेंगे और अगले महीने वो कितनी मेहनत कहां कहां करेंगे, इसको लेकर एक शेड्यूल आ चुका है। ये शेड्यूल पहले आप देखिए। लोकसभा स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन है और देखिए ये जो कार्यकर्ता सम्मेलन है लोकसभा स्तरीय है, मतलब कि जहां मान लीजिए कोई लोकसभा है, मान लीजिए कि अंबाला लोकसभा है, तो पूरे अंबाला में नहीं, सिर्फ और सिर्फ एक जगह कोई चुना जाएगा। तो अगर मैं अंबाला की बात करूं तो यहाँ पर जगाधरी में वो रहेंगे। दो अगस्त को वो थानेसर में रहेंगे कुरुक्षेत्र के, तीन अगस्त को वो करनाल के असंध में रहेंगे, छः अगस्त को वो गोहाना में रहेंगे सोनीपत के, सात अगस्त को वो रोहतक के झज्जर में रहेंगे, आठ अगस्त को गुरुग्राम के सोहना में रहेंगे, दस अगस्त को फरीदाबाद की पृथला में रहेंगे, ग्यारह अगस्त को भिवानी के चरखी दादरी में रहेंगे, बारह अगस्त को हिसार के बरवाला में रहेंगे, तेरह अगस्त को सिरसा लोकसभा क्षेत्र के सिरसा शहर में अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। ये आप देख सकते हैं, ये इनेलो बसपा का जो गठबंधन हुआ है उस हिसाब से भी इनका पंपलेट जो है वो तैयार किया गया है। तो दोस्तों जो लोग कह रहे थे कि आकाश आनंद के बस की बात नहीं है, कुछ नहीं, ये तो पप्पू हैं, पप्पू कहते हैं ना, राहुल गांधी को भी कुछ लोग पप्पू कहते हैं, और जो लोग राहुल गांधी को पप्पू कहते हैं आप समझ जाइए कि वो मोदी भक्त हैं, मोदी भक्त। लेकिन दोस्तों आकाश आनंद को जो लोग पप्पू कह रहे थे उनके मुंह पर करारा तमाचा लगा है और अपनी मेहनत से, अपनी भाषण शैली से आकाश ने सभी के दिलों में अपनी जगह बना ली है। अब दोस्तों मायावती जी भी उन पर विश्वास करने लगी हैं। अब मायावती जी भी हिचकिचाती नहीं हैं। आकाश आनंद को बड़ी से बड़ी जिम्मेदारी दी जा रही है और तमाम प्रदेशों में उनकी डिमांड बढ़ गई है। हर जगह उनकी जनसभा करवाने को लेकर होड़ मची हुई है। जहाँ जहाँ विधानसभा चुनाव है वहाँ के जो उम्मीदवार, संभावित उम्मीदवार हैं, वो चाहते हैं कि हमारे विधानसभा क्षेत्र में आकाश आनंद ज़रूर से ज़रूर रैली करें। तो दोस्तों हरियाणा में देखा आपने कि एक अगस्त से तेरह अगस्त तक बिजी रहेंगे हरियाणा में। और देखिए ये अगस्त है, उसके बाद सितंबर, अक्टूबर, यानी उसके बाद एक महीने दो महीने और बचेगा। बहुत ही आ, शानदार तरीके से दोस्तों तैयारी चल रही है। और देखिए लोकसभा के चुनाव में आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश में कि चुनावों से मतलब मान लीजिए तेरह को इलेक्शन है तो टिकट आ रहे हैं दो तारीख को, सात तारीख को, लोगों को उतना टाइम नहीं मिला था। लेकिन इस बार टाइम ज़्यादा है और उस उस हिसाब से ही बसपा और इनेलो मेहनत कर रहे हैं। तो दोस्तों आकाश आनंद इस समय पूरी ताकत से मैदान में कूद पड़े हैं और लक्ष्य यही है कि हरियाणा में सरकार बनाई जाए। महाराष्ट्र पर भी नज़र है, झारखंड पर भी नज़र है और उत्तर प्रदेश के उपचुनाव पर भी नज़र है। बहरहाल दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल के लिए बस इतना ही। आकाश आनंद जिस तरीके से सक्रिय हैं, जिस तरीके से उनका कद लगातार बढ़ रहा है, जिस तरीके से मायावती जी भी अब उन पर विश्वास करने लगी हैं, इसको लेकर दोस्तों आप लोग क्या कहेंगे, आप लोग भी अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।